जो सियासी फिजा है वो क्या कह रही है?
निश्चित तौर पर जो राम का मुद्दा है वो भारतीय जनता पार्टी उसको मुद्दा बना रही है। असलियत में बे, बेरोजगारी से भटकाव है, महंगाई से भटकाव है, तमाम मुद्दों से भटकाव है। मैं एक बहुत अच्छा शेर है, किसी ने बहुत अच्छा कहा है कि तुमसे पहले भी कोई शख्स यहाँ तख्त नसी था जिसे अपने खुदा होने का उतना ही यकीन था। निश्चित तौर पर ये बहुत सत्य बात है कि जनता ने कुछ कहा नहीं और भारतीय जनता पार्टी ने कह दिया कि हम 400 पार जाएंगे, लेकिन भाग्य विधाता तो जनता है। और यही अमूमन भारतीय जनता पार्टी के साथ लोकल में हो रहा। जो मुद्दे हैं, यहाँ की लाखा बंजारा झील की आप दर्शन करिए, यहाँ लोकल में कितने मजदूर पलायन कर रहे हैं, इंडस्ट्री यहाँ है नहीं। बुंदेलखंड बहुत पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, पिछड़े हुए क्षेत्र की कोई बात नहीं होती, विकास की कोई बात नहीं होती, बात सिर्फ राम मंदिर की होती है। राम मंदिर तो अयोध्या में है, यहाँ रोजगार नहीं मिलेगा। बुंदेलखंड भारत देश में उन गरीब अंचलों में से है जिस जो अभी भी सत्तर पचहत्तर साल की आज़ादी के बाद विकास के लिए तरस रहा है। कई गांव में पानी नहीं, कई गांव में बिजली नहीं। ये बहुत मूलभूत समस्या है, इस पर अगर गौर नहीं करेंगे तो फिर मैं यही कहूँगा कि ये जो ईडी और ये सीबीआई चल रही, एक बहुत अच्छा शेर भी और पढ़ूंगा मैं कि डाकू कभी ने पेड़ से श्रोता बांधे आठ और छाती पर बंदूक रखी, किया काव्य का पाठ बोलवे बाय बाबा। ये जो बंदूक लेके आदमी से दबाव की जो राजनीति होगी, लोगों को दबाव में लेके ये तमाम एजेंसी, संवैधानिक एजेंसी कायम काम करेंगी, तो यही नतीजा होगा। फिलहाल sagar संसदीय क्षेत्र बहुत बड़ा है, विकास से महरूम है और यहाँ मुद्दों से भटकाव है।
मुद्दों से भटकाव है। देखिए, बुंदेलखंड के लिए कहा जाता है कि बुंदेलखंड का वो हिस्सा जो उत्तर प्रदेश में हो या फिर मध्य प्रदेश में हो, समस्या पानी की बहुत बड़ी है, समस्या विकास की बहुत बड़ी है। यहाँ पे भले ही आ, जो फिजा है वो रूखी हो, लेकिन लोग रूखे नहीं होते। लेकिन क्या वजह है कि इतने समय से bjp का गढ़ होने के बावजूद भी यहां पर अभी विकास के वो दावे धरातल पर नहीं उतर पाए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जनता का विश्वास कमल पर देखने को मिलता है। इस बार की फिजा क्या कह रही है? यहां पर राजकुमार पचौरी जी, पहला सवाल तो ये कि कितना विश्वास है आपको, क्योंकि जो सामने वाला है वो तो आत्मविश्वास से भरा हुआ है और जनता आप पर क्यों विश्वास दिखाए?
नहीं, हमें पूरा विश्वास है और हमारे rahul gandhi जी की जो 3000 किलोमीटर की यात्रा रही है उसमें राहुल जी ने जो देश में अंबानी और अडानी जो दो नाम हैं, मोदी जी ने ये पूरा देश इनके पास गिरवी रख दिया है।
आप जब हम रेलवे स्टेशन जाया करते थे तो उस पर भारतीय रेल लिखा होता था। अब आप स्टेशन जाएंगे जाएंगे तो उस पर अडानी रेल लिखा होगा। ऐसे ही हम जब बाहर से निकलते हैं तो कई दीवालों पे।
यही मेरा सवाल अगला होने वाला था सर आपसे, लेकिन सर टाइमिंग पहले ले आए यहाँ पर। क्या मुद्दों का अभाव है जो सिर्फ खिलाफत की राजनीति हो रही है?
देखिए, आपने एक शब्द सुना होगा, काउ बेल्ट। ये विशेषकर बुंदेलखंड के लिए कहा जाता है और इसका बुंदेलखंड आज़ादी के बाद से लेकर अभी तक जितने भी चुनाव हुए हैं, हमारे बुंदेलखंड के पास कोई एक ऐसी उपलब्धि नहीं है जिनको लेकर हम देश के मानचित्र पर आ सकें। एक बीना रिफाइनरी को लेकर जो 91 में स्थापित हुई थी, वहां पर कुछ लोगों को रोजगार मिला था। उसके बाद बुंदेलखंड में न कोई ऐसा बड़ा एस्टेब्लिशमेंट आया, न सिंचाई की बड़ी योजनाएं आई। अभी बहुत दिनों से दो हज़ार चौदह में जब एनडीए की सरकार आई थी, जब एक और हमने सुना था कि केन बेतवा को लिंक किया जाएगा, 2024 आ गया है। सिंचाई के मामले में तो हमारा पठारी प्रदेश कहलाता ही है। तो यहाँ पर जो है बुंदेलखंड में जो प्रमुख मुद्दे हैं वो बेरोजगारी और पलायन के हैं। क्योंकि रोजगार नहीं है तो पूरे यहाँ के बुंदेलखंड के युवा जो है वो बाहर जा रहे हो। आज तक आज़ादी के बाद से इतने चुनाव हुए, उनने कभी भी इस तरीके की, चाहे congress रही हो चाहे भारतीय जनता पार्टी रही हो, कभी भी इस और उनने प्रयास नहीं किया कि बड़ा एस्टेब्लिशमेंट हो, यहाँ रोजगार की समस्याएं हो, सिंचाई की समस्याएं हो, या तो यहाँ पे खनिज पदार्थ बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे माइनिंग का काम बहुत ज़्यादा है, कभी इसको ऑर्गेनाइज नहीं किया गया। तो कुल मिला के जो आज की डेट में आप देखें तो आप एक पाएंगे कि आप पूरे देश में, sagar बुंदेलखंड में नहीं पूरे देश में जो है एक शांति जैसा चुनाव जो मैंने कभी भी अपने जीवन में नहीं देखा, इतनी शांति इस समय है। उसका कारण ये मुझे समझ में आ रहा है कि वर्तमान में जिस तरीके से संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग करके, जैसे कि congress आरोप लगाती है, उससे भी कुछ खौफजदा है जनता। और जब आपका विपक्ष जो है सही तरीके से चुनाव मैदान में जिस तरह परंपरागत तरीके होते थे और उस तरीके से नहीं लड़ रहा है, तो ये भी एनर्जी खर्च नहीं कर रहे हैं। इसलिए जो है मुद्दे नेपथ्य में चले गए हैं और अभी।